बिल गेट्स ने बहुत अच्छी बाते बोली हैं ने हमेशे याद रखना अपने जिन्दगे में एकदम से खुशी चाहते हो तो गाने सुन लो दोस्तों आज की वीडियो में हम आपके लिए लेकर आए हैं एक ऐसे लड़के की स्टोरी के बारे में जो अपनी हाट बर्किंग की वज़े से आज मंजल तक पहुच वाई हैं वो खुद तो इतनी ज़्यादा मेहनत करते ही हैं और साथी लोगों को भी एजुकेटिट करवा रहे हैं तो दोस्तो हम बात कर रहे हैं सिवम मलक के बारे में दोस्तों सिवम बहुत ज़्यादा हाट बर्कर हैं सिवम लोगों के लिए इंस्पारेशन बन चुके हैं वो मौटिवेशनल वीडियो बनाते हैं और लाकों लोगों को मौटिवेट भी कर रहे हैं जिसकी वज़े से वो सोसल मीडिया पर चाय हुए हैं दोस्तों आज की वीडियो में हम जानेंगे इनकी लैप इस्टोरी से लेकर सोसल मीडिया लैप तक की पूरी कहानी और साथ ही जानेंगे इनकी पर्शनल लैप के बारे में सब को दोस्तों आज की वीडियो होने बाली ये बहुत ही ज़्यादा इंस्पारेशनल तो वीडियो को इंट तक जरूर देखना इससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर नई हैं और हमारे चैनल को भी तक सिस्क्राइब नहीं किया मैं उस प्रभू का सेवक हूँ जिसे अग्यानी लोग मनुश्य कहते हैं अगर आपके दिल और दिमाग के बीच में संघर्ष चल रहा है तो हमेशा दिल की सुन केवल उनीका जिवम का फुल नेम सिवम मलेक है और निकनेम सिवम है इनका जन 9 अक्टूबर 1995 को देलई में हुआ था तो बात कर ले थे इनके एजूकेशन के बारे में तो इन्हें उन्हें अपने स्टार्टिंग की पढ़ाई देलई में डिये भी पबलिक स्कूल से की थी सिवम पढ़ने में बहुत अच्छे थे उन्हें टेंथ में 62 परसेंट और 12 में 72 परसेंट स्कूर किया था इन्हें स्टार्टिंग से एक्टिंग करना और स्टेज पर परफॉम्नें देने का शौक था वो हमेशा से यही चांते थे कि वो एक फैमस स्टार बने जिससे वो अपने पैरेंट्स को प्राउड फिल्ड करा सकें स्टार्टिंग की पढ़ाई कंप्लीट करने के बाद सिवम ने बीविये किया और उसके बाद एम बीविये करके इनकी प्लेस्मेंट एपल इंडिया में हो गई मा इने कापी अच्छी सेलरी भी मिलती थी लेकिन कुछ प्राउब्लम्स की वज़ए से उन्हें ये जॉब भी छोड़नी पड़ी फिर उसके बाद सिवम ने बैंक में जॉब करना स्टार्ट कर दिया तो दोस्तों अब बाद कर लेते हैं इनके फिजीकल स्टेटस के बारे में तो इनकी आज सिक्स फीट है और वोड़ी वेड लगवो 75 केजी है तो अब बाद कर लेते हैं इनके फैबरेट थिंग्स और होवीज के बारे में तो इनके करिकेट खेलना और जिम करना बहुत ज्यादा पसंद है वो कितने भी ज्यादा बिजी हो लेकिन जिम इसके कभी भी नहीं करते है तो दोस्तो अब बात कर लेते हैं सिवम ने अपने सोसल मीडिया पर करियर की सुरुआत कब की थी तो इन्होंने अपने करियर की सुरुआत टिक टॉक से की थी ये अपने ग्रेजुएसन के टाइम से ही टिक टॉक पर वीडियोज बनाया करते थे पहले से हम लिपसिंग वीडियोज बनाया करते थे से हम कहते हैं कि जिन्दी एक बार मिलती है और अपने फैशन को फॉलो जरूर करना चाहिए पहले से मैं लिपसिंग वीडियोज बनाया करते थे लेकिन बाद में मौटिवेशनल और इंस्पारेशनल वीडियोज बनाने लगे जॉब करने के साथ ही ये टाइम निकाल कर वीडियोज बनाया करते थे सुबह 9 से 6 बजे तक जॉब किया करते थे उसके बाद जिम जाते थे फिर रात में 2 से 3 बजे तक वीडियोज बनाया करते थे वो अपने फैशन को इतना जादा फॉलो करने लगे थे कि लोग बोलने लगे थे कि ये पागल हो गया है लेकिन सिवम ने रेगलरली दिन में 4 से 5 वीडियो डालना स्टार्ट कर दिया और देखते ही देखते ही इनके फॉलोवर्स मिलियन में पहुच गई थे जब टिक टॉक बैन हुआ था तब इनके 7 मिलियन से भी जादा फॉलोवर्स थे टिक टॉक बैन होने से सिवम काफी हर टुए थे लेकिन सिवम ने हार नहीं मानी और फिर रेल्स पर वीडियो बनाना स्टार्ट कर दिया इट्सोक के अगर आपके पास ज़्यादा कपड़े नहीं है पहनने के लिए आप रिपीट करते हो इट्सोक के अगर आपके पास महंगा ऐफोन नहीं है सब की तरह इट्सोक के अगर आप दूसरों की तरह हर अफ़ते पाटी नहीं करते हो इट्सोक के अगर आप सिंगल हो रिलेशन्शिप में नहीं हो स्टाटिंग से इनकी इंस्टाप पर वीडियो तेजी से बारहल होने लगी थी दोस्तो सिवम को इंस्टाप पर भी खूब फहम मिल रहा है तो दोस्तो आब बात कर लेते हैं इनकी सोसल मीडिया पर फैन फॉलोंग के बारे में तो इनकी इंस्टारडी सिवम मलक 09 के नाम से है जिस पर 3 मिलियन स्वालोर्स हो चुके हैं इनका खुद का एक यूटूब चैनल भी है सिवम मलक के नाम से जिस पर 1.43 मिलियन सस्क्राइबर हो चुके हैं यूटूब पर सिवम ब्लॉक्स और इन्फॉर्मेशन वीडियो डालते हैं दोस्तो सिवम को गोल्ड प्ले बटन भी मिल चुका है दोस्तो सिवम कहते हैं कि कोई भी काम नामुम्किन नहीं है मैनत इतनी करोगी सपल तक खुद बाखुद चलके तुम्हारे पास आ जाए तो दोस्तो सिवम की इंस्पारेशनल वीडियो आपको कैसी लगती हैं कमेंट करके जरूर बताना सुनने में बहुत जाद आजीव है पर एक इंसान जेल इस वज़े से गया कि वो अपने पडोसियों को रात को सोने नहीं देता था 47 इसकी एज है और ये रात को 2 घंटे तक लगतार घोडे की आवाजे निकालता था